तो हेलो फैम वेलकम तो माई यूटूब चैनल तो कैसे आप सब तो फिर्ट आज का जो वीडियो बिल्कुल एंड तक दिखने काफसदर इंफर्मेटिव होने वाला है फिर्ट बहुत से लोगों के ये कुशन होते ही कि हमारे जो वहिकल का टायर है हमारे कार का जो टायर है उ एकच्चूल बात करूँगा अखिरेक टायर के कित्तनी लीमीट होती है कित्ते किलोमेटर की होती है कित्ते साल की होती है इसके बारे मैं सारी information आपको दूँगा जिससां को exact बदा चलाएंगा कि आपकी किलोमेटर पर आपको चेंज कराना चलिए और exodus अगर आपके यह like क कित्ते किलोमेटर चल सकता है या कित्ते साल में आपको change कराने चाहिए इसके बारे मैं बात करता हूँ इसके बाद मैं आपको practical भी बताऊँगा हम खुद identify करेंगे कि टायर की manufacturing कब है कित्ते किलोमेटर चल सकता है वो आगे का point है वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर cover करूँगा अब सबसे पहले बात करते है कोई एक टायर है अब वो कित्ते किलोमेटर चल सकता है अगर मैं generally देखा जाए एक average देखा जाए तो एक टायर 40-50,000 किलोमेटर चलता है definitely अब कोई भी टायर हो उसमें आपको यर नहीं बताया जाता है कि आज आपने manufacturing date है आज की present date में तो आप उसे अगले साल या दो साल बाद आपको change करना है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर कोई टायर manufacture है कोई टायर आप purchase कर रहे हो तो उसमें जो limit होती है वो एक किलोमेटर की दी जाती है means यह जो टायर है 40-50,000 किलोमेटर चलेगा या फिर 50-60,000 किलोमेटर चलेगा तो एक टायर के उपर जो किलोमेटर होता है उसकी एक limit दी जाती है हर एक manufacturing अलग-अलग limit देता है हर एक अलग-अलग qualities होती है इसके उपर depend बट एक average अगर देखा जाए तो 40 या 50,000 km एक टायर की life span होती है अगर आज के date में आपने change कराए हो तो 40 से 50,000 km आप उस टायर पे easily चला सकते हो ये नहीं, अब ये भी हो सकता है कि मैं 40 से 50,000 बोल रहा हूँ ये हो सकता है कि 55,000 ये 60,000 km भी चल जाए अब ये क्या है ये आपके driving के उपर भी depend करता है इसके बाद 40 से 50 तो maximum चलता ही है जो उसकी limit दी गई है लेकिन अगर उस टायर 40 से 50,000 km पे भी अगर wear out ना हो अच्छा condition है तो उसे आप और भी चला सकते हो बट एक average अगर limit देखा जाए तो 40,000, 45 ये 50,000 इसकी limit होती है अब इसे हम कैसा पता करें अब आपकी जो हो भी vehicle है उसका आपको सबसे पहले tear को inspect करना है अब tear पे बहुत सी quantities, काफी साथ आपको चीज़े लिखी भी दिखती है आपका tear size होता है और कुछ-कुछ और भी numbers होते है numerical होते है तो अब ये क्या है तो सबसे पहले आपको सारी चीज़े छोड़ देना है एक चीज़ पे आपको important देखना है वो है आपके tear की manufacturing date अब जैसे का आप tear के उपर देख सकते हो आपके tear को आपको identify करना है और वहाँ आपको मिलेंगी एक year और एक week की date अब ये क्या होता है जो भी tear पे लिखा हुआ है जो भी सबसे पहला वाला आप जैसे देख सकते हो इस video के अंदर तो फर्स्ट वाली जो digit है वो होती है week means ये tire किस week में बना है उसके आगे जो date होती है वो जैसे का आप देख सकते हो तो ये होता है आपके जो भी manufacturing का year तो आपको year देखना है और किस week में बना है वो देखना है और वहाँ से आपको आइडेंटिफाइ कर सकते हो कि आपका जो tire है वो यहाँ से कित्ते किलोमेटर चलेंगा आप देख सकते हो आपके car की जो tire है उसकी manufacturing कब की है 2018 है 19 है 20 है 21 है जो भी है उसके वहाँ से आप check out कर सकते हो कि जिस month से वो manufacture हुआ है वहाँ से आप उसे 40-50,000 किलोमेटर चला सकते हो अगर second hand vehicle purchase कर रहे हो तो भी आप identify कर सकते हो नई vehicle में तो कोई issue नहीं है जब आप purchase करोंगे तो उसी time में वो नया tire होगा वहाँ से आप identify कर सकते हो लेकिन अगर second hand vehicle है तो आप tire के condition देखके और उसका year और उसके manufacturing rate देखके check out कर सकते हो और समझ सकते हो तो friend जैसे कि आपको समझ गया कि मैंने जो बताया 40-50,000 किलोमेटर एक tire की limit होती है उत्ता आप चला सकते हो अगर 40-50,000 किलोमेटर आपके complete हो जाते है उसके बाद आपको एक inspection करना है कि tire की condition क्या है कहीं से कुछ wear out तो नहीं हुआ है या आपको sidewall जो होती हो कई से कटी तो नहीं है अगर नहीं ये सब चीज़े अच्छी है तो और ज़्यादा आप tire को चला सकते हो कोई issue नहीं है बट ऐसा लग रहा है कि अगर आपके tire में काफी ज़्यादा cuts हो गया है उसकी wear out हो गया है tire काफी ज़्यादा threads भी कुछ भी नहीं बचे है तो आपको change कराना immediately ज़रूर है अगर कोई भी आपके doubt है इस video से related या कोई भी other तो आप comment section में comment कर सकते हो मैं जल से reply देता हूँ और देने की कोशिश भी करता हूँ आज के लिए इतना ही मिलते हैं आप में next studio में जब तक करें good bye